नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। आज सुबह से ही लगातार काउंटिंग जारी है और इसी बीच bihar के सियासत में भूचाल मच गया। जब से Nitish Kumar के पाला बदलने की बात शुरू हो गई तब से लगातार bihar से लेकर पूरे देश भर की सियासत गर्मा गई और उधर जो एनडीए की बैठक है वो दिल्ली में आयोजित कर दी गई। आपको बता दें कि दिल्ली में कल जो है वो एनडीए की बड़ी बैठक होने वाली है, जिसमें bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी शामिल होंगे। देखिए, इस बैठक को बहुत ही अहम माना जा रहा है। इसमें कहा जा रहा है कि जो एनडीए है वो अपनी रणनीति पर बात करेगी और साथ ही जो उनके घटक दल है उन्हें अपने साथ रखने के लिए पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि देखिए चुनाव से पहले ही BJP की तरफ से ये कहा गया था कि 400 पार होगा, लेकिन जो आंकड़े सामने आए वो इस नारे से बिल्कुल विपरीत सामने आए, जिसमें इंडिया गठबंधन एनडीए को बराबर का टक्कर देते हुए नजर आए। और इसके बाद से ही जो bihar की सियासत है उसमें ये चर्चाएं शुरू हो गई कि Nitish Kumar पाला बदल सकते हैं। देखिए, bihar में Nitish Kumar कुल 17 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे, जिसमें से उन, उनके जो उम्मीदवार हैं वो 14 सीट पर चुनाव जीतते हुए नजर आ रहे हैं। और इसी को देखते हुए अब ये लग रहा है कि Nitish Kumar क्या फिर से पाला बदलेंगे। और अब इसी को लेकर एनडीए ने अपनी बड़ी बैठक बुलाई है दिल्ली में। बैठक में जीतन राम मांझी भी शामिल होंगे। आपको बता दें कि bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar खुद बीते दिनों प्रधानमंत्री से मुलाकात किए हैं, अमित शाह से फोन पर भी बात किए हैं। और इसी को देखते हुए अब फिर से एनडीए ने अपने तमाम घटक दलों के साथ बड़ी बैठक करने की बात कही है। और अब इस बैठक को लेकर कई बातें सामने निकल कर आ रही है। एक तरफ ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से BJP बहु, पूरी पूर्ण तरीके से बहुमत में नहीं है, इसी वजह से BJP अपनी पूरी कोशिश करेगी कि जो भी उनके घटक दल उनके साथ है वो उनके साथ ही रहे। इसके लिए चाहे BJP कोई भी पद उनको देने के लिए तैयार होगी, कुछ भी करने के लिए तैयार रहेगी। और ये भी कहा जा रहा है इस बैठक में इन्हीं सारी बातों पर जो है बात होगी और किस तरीके से उनके घटक दलों को वो अपने साथ रख सके इसकी पूरी कोशिश करेंगे। तो देखिए, लगातार News4Nation आपको bihar की हल, bihar की जो सियासी हलचल है या देश की सियासी हलचल है इस पर लगातार आपको अपडेट दे रही है। और देखिए, इसी बीच News4Nation ने इस खबर को ब्रेक किया है कि कल दिल्ली में एनडीए की बड़ी बैठक होने वाली है। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation।
Panorama group, जो सोचता है वो करता है।